पतंपूर की अप्टेक कंपनी ने 200 से अधिक लोगों को एक साथ नोकरी से बेदखल कर दिया सभी पिडित बदवार को श्रमायुत कारलाय पहुँचे इन्होंने बताए कि प्रिशासनिक अधिकारियों की कंपनी से मिली भगत है हम लंबे समय से अधिकारियों को कंपनी के मनमानी के जानकारी दे रहे थे बदवार को इंदवार श्रमायुत कारलाय पर सेकडों लोग पहुचे इन्होंने कहा कि पतंपूर की अप्टेक कंपनी में लंबे समय से काम कर रहे है यहाँ नियमों को दर किनारा कर करमचारियों के हितों का हनन हो रहा है कई सालों से एग्रिमेंट नहीं किया जाए से हम जीत गए उसके बाद कंपनी को देना था एक काजमी को 556 लाग रुपे एरियर बन रहा था उसको देखकर उसने सुप्रिम पूर्ड चले गई और इधर स्रामाईयुक से मिलकर और हमारी लोग चट्नी कर दिया गया था लेकिन स्रमाईक के द्वारा जो है वो एक लाइन लिखे गई थी कि आप जो है इसको पुना आवेदन कर सकते हैं उस आवेदन पे बिना सुने हमारी बात कोई एक तरफा स्रमाईयुक ने डिखें दे दिया जो कि 217 लोग आज बेरोजगार हो गया है और कंपनी ऐसा भी नहीं है कि कंपनी नहीं चल रही है कंपनी में जो है है कि हमको बाहर जाना है लेकिन बाहर नहीं जाना दिया रहा है और चार सो केजूल भी काम कर रहे हैं वहां पे जो की मतलब एक सरासर गलत है और इसमें जो है वो स्रमाईयुक्त का पूरा-पूरा स्वयोग को मिल रहा है और यहां पे पुलिस प्रसासन और धार में जो है क्रियंद करड़ा जो है वह पुलिस प्रसासन को लेकर वह हमारे उपर इतना दवाव डाल रहे हैं कि मतलब बिना किसी वज़ा से 36 लोगों का नाम जो है वह क्रिमिनल में डाल दिये हैं कि मतलब यहां पर आओ और आप जैसे जाएंगे वहां पर हमको उठा लेंगे तो इस त कि अजाएंगे जाई का प्रशबद कि याजाएंगे जाएंगे लोगों कि याज़ा रहे नेज़ा को शतीन जाएंगे लेपावे जाएंगे जाएंगे याजा से 7 लिए जाता है